हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ राजन और आप देख रहे हमारा चैनल आरेडे बुटिक आज के इस वीडियो में एक बार फिर से बीगिनर्स के लिए एक सांदार ब्लाउज डिजाइन लेके आया हूं पिछला जो आपने वीडियो देखा उससे भी यह सरल पड़ेगा तो शुरुबात करते हैं इस ब्लाउज डिजाइन की यहां पर एक डोरी पाइपिंग हमें चाहिए और एक हमने बोव बनाने के लिए एक्स्ट्रा कपड़ा लिया उसके द्रिक्ट हमें कुछ नहीं चाहिए गले का मिजरमेंट यहां पर समझेंगे तो गला यहां पर सब्बाद 2 इंच का लेना है इस तरह से उसके बाद बाद करें गले की गहराई तो यह शाड़े दस लेना है कि साड़े 10 इंच पर नीचे निशान लगाने के बाद यहां पर एक फैलाओ वाला निशान लगाएंगे गले का यह तीन इंच तक आप लगा सकते हूं कि अब इन निशानों को स्केल से मिलाएं कि मिलाने के बाद देंगे गले का शेप यह हो गया अब यहां पर गले का जो शेप है वो ड्रॉख करते हैं सिंपल गुल गले का उसके बाद यहां पर एक लाइन चॉक से और ड्रॉख करनी हैं यह लेस लगाने के लिए होगा और बोब फिट करने के लिए तो मिजर मेंट यहां पर थोड़ा सा ध्यान देंगे तीन इंच यह पूरा-पूरा तीन इंच नहीं लगाएंगे पौने तीन भी लगाएंगे तो भी चलेगा ठीक है बोकी साइच के हिसाब से आप इसको रखेंगे और उसके बाद ये कुछ इस प्रकार से राउंड कर देना है तो इसी राउंड पे हम लेस फिट करेंगे और अब यह सब करने के बाद चलिए करतें कटिंग इसकी कि यह हो जाने के बाद अभी देखिएगा इसको हम पल्टाएंगे और यह जो भी हमने निशान लगाना लेस लगाने का उसको दूसरी तरफ थपा लगाना है ताकि एक ब्राबर से निशान प्रिंट हो इसके बाद हम इसको कर लेंगे ओपन और यहां पर जो निशान आया है खैर इसको उभारने की और शक्ता हमें नहीं है लेकिन फिर भी मैं समझाने के लिए इसको थोड़ा सा इस तरह से कर देता हूँ अब देखें यह बहुत ही सरल एक ब्लाउज डिजाइन है तो सबसे पहले हम यहां पर डोरी पाइपिंग को फिट करेंगे और डोरी पाइपिंग लगाने का तरीका आप सभी लोग जानते हैं अगर कोई नया आया है चैनल पर नहीं जानते हैं डिस्क्रिप्शन पर लिंक लिए सीख सकते हो अब चलिए इसको करते हैं फिटेंग और फिर देखते हैं आगे डिजाइन में क्या करना है करने पर अब पर नुए कर दो कि यह पाइपिंग लग गया पाइपिंग के बाद हम एक एक्स्ट्रा कपड़ा जिस पर मैंने कहा था कि हम बो लगाएंगे यह हम लेते हैं इसका लंबाई चोड़ाई मैं आप लोगों को बता दूं यह हमने गनुमानित अभी कटिंग करके रखा हुआ है यहां पर यह जो एक्चॉल साइज आ रही है यह देखना जो भी साइज आप यहां पर रखोगे उसे थोड़ा आपको बड़ा रखना है वाल दोनों तरप कम से कम सिलाई मार्जीन आपका होना चाहिए हाफ आफ इंच का उस तरह से आप इसको कटिंग करेंगे तो यह जैसे लगबग अभी 6 इंच का है तो हम इसको कम से कम साथ इंच का कपड़ा रखेंगे तो यहां पर अच्छे से बो बनेगा तो देखिए अब इसका जो एक्चॉल साइज आ रहा है यह है साड़े पांच इंच इसकी उंचाई और लगबग साथ इंच की चौड़ाई तो यह अ प्रवकार से डबल फोल्ड करके किनारे से सिलाई करना है अब यह सिलाई करके आपको इसको पल्टाना है तो यह असानी से पलट जाएगा अब यह पल्टा करके जॉइंट को आपको बीच में लेना है यह देख सकते हो आप यह जो जॉइंट है यहाप एक क्रिज लगा दें बीच ओ बीच रखना है इसको यह हमारा सीधा साइड होगा जॉइंट वाला उल्टा साइड हो गया तो अब हम इसमें क्या करेंगे दागा हो सके तो यहां पर सेम कलर का यूज़ करें यह इस तरह से हाथ से बिल्कुल छोटी-छोटी चुनटे इस प्रकार से लगा लें सिलाई की जौरत नहीं पड़ेगी और इसको पकड़े रहना है फिर धागे से बांद देना है यह बो बनाने का सबसे असान तरीका होत देना है इस तरह से दूसरी साइट भी वैसे ही लगाना है अब यहां ला करके रख देंगे तो यह दिखिए यह हमारा सेंटर जगा होगा इसको ब्रापर सेंटर मिला करके इस तरह से रखना है तो फिट करने का बिल्कुल सिंपल तरीका होगा किनारी किनारी से चिपकाली ने सिलाई लगा करके जैस अब बारी यह जो निशान हमने लगा रख है उनमें लेस फिट करने की तो यह इस तरीके से यहां पर लेस फिट होगा जगा का ऑट听 combine ले लोगा कर तो लेकारली मावा भी यह जोगा कर विट कर दोड़ें लेका से रखना है MRI औरी तो यह जिस तर्व ऑलगा कर दो सिलाई Schmidt मिला में लेकार रखना है तो यहां लेस लगाने के बाद देखिए बीच में हम एक छोटे से बटन का यूज करेंगे यह जो बटन है यहां पर जब इस प्रकार से लगेगा काफी अच्छा लुक आएगा तो यह फिट करने के बाद चलिए देखते हैं इसका फाइनल लुक तो यह देखिए यह एक और शांदार ब्लाउश डिजाइन बीगिनर्स के लिए मैं अभी लेकर के आ रहा हूं आई होप आप लोगों को परशंद आ रहे होंगे वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करना शेयर करना चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सस्क्राइब भी कर लिजेगा मैं राजान आ नए डिजाइन के शांद तब तक के लिए जय हैं